नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आईआरसीटीसी की। आईआरसीटीसी दोस्तों रेलवे की मोनोपोली कंपनी है जो दोस्तों ticket bookings, catering and tourism का काम करती है। फूड प्रोसेसिंग का बढ़िया बिजनेस है और दोस्तों टिकट बुकिंग्स का भी इसका बहुत अच्छा बिजनेस है, जिससे टिकट बुकिंग से ही इसकी अर्निंग बहुत अच्छी हो जाती है। तो दोस्तों जानेंगे इसके कुछ टेक्निकल लेवल्स, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने अगर लिया है स्टॉक तो दोस्तों टेक्निकली अपडेट्स मैं आपको बता रहा हूँ, तो ध्यान से देखिएगा, समझिएगा दोस्तों। जब दोस्तों स्टॉक यहाँ पर सपोर्ट ले रहा था, यहाँ पर आप देखोगे तो स्टॉक ने दोस्तों यहाँ पर दो बार ब्रेकआउट लिया था, तब भी हमने वीडियो बनाई थी। 918 के लेवल के ऊपर स्टॉक चल रहा था, तभी वीडियो बनाई थी। स्टॉक ने जो दोस्तों बावन वीक हाई बनाया था दोस्तों, यहाँ पर देखोगे तो 1135 के आसपास का बावन वीक हाई था। फिर उसके बाद बड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। यहाँ पर ये जो एक ही कैंडल जो बनी थी दोस्तों बहुत डाउन में गई थी और उस टाइम पे दोस्तों 1100 से दोस्तों सीधा स्टॉक आ गया था 872 के आसपास का ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन मैंने बनाया है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है दोस्तों, ये आपको नोट करना है। तो दोस्तों ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है दोस्तों, फर्स्ट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है 860 का और सेकंड स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है 840 का। तो दोस्तों वहाँ से दो बार स्टॉक ने दोस्तों बाउंस बैक किया था और दोस्तों स्टॉक यहाँ पर गया था वापस 1000 के आसपास। तो दोस्तों वीडियो इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा। टेक्निकल एनालिसिस बताने वाला हूँ और इंपॉर्टेंट है तो दोस्तों कुछ लेवल्स भी बताऊँगा। यहाँ पर दोस्तों जब भी हमने स्टॉक को बताया था 918 के आसपास से, तो दोस्तों हमने फर्स्ट टारगेट बताया था 950 का, तो वो दोस्तों दो बार अचीव किया स्टॉक ने। और फिर दोस्तों इस, यहाँ पर इसराइल और दोस्तों ईरान की न्यूज़ की खबर आई युद्ध की, तो उसके बाद न्यूज़ यहाँ पर नेगेटिव हुई, तो दोस्तों मार्केट भी नेगेटिव हुआ, उसके साथ साथ आईआरसीटीसी भी नेगेटिव हुआ और 925 930 से दोस्तों स्टॉक वापस आ गया है 872 के ऊपर। आज भी स्टॉक ने दोस्तों नौ आठ सौ नब्बे के आसपास का हाई लगाया था, आठ सौ तिरानवे के आसपास स्टॉक गया था, फिर वापस नेगेटिव हुआ। तो दोस्तों यहाँ पर जानेंगे सारी डिटेल्स, वीडियो इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। कंपनी के बारे में देखते हैं, बात करेंगे आईआरसीटीसी के फंडामेंटल की। तो यहाँ पर कंपनी के जो फंडामेंटल है स्ट्रॉन्ग है। यहाँ पर देखोगे तो सत्तर हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है, फोर्टी के आसपास की बुक वैल्यू है, यहाँ पर ईपीएस चौदह के आसपास का है, सालाना डिविडेंड 0.73% के आसपास है, पी रेशो 59 और कंपनी के ऊपर कर्ज भी बिल्कुल ज़्यादा नहीं है। और दोस्तों फेस वैल्यू दो के आसपास के, फंडामेंटल वैसे अच्छे हैं। फाइनेंशियल रिपोर्ट में क्वार्टरली टू क्वार्टरली जो कंपनी का प्रॉफिट है आईआरसीटीसी का बहुत बढ़िया यहाँ पर रहा है। जून 2024 के अंदर डिविडेंड भी दिया था और दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर जो प्रॉफिट हुआ है 308 करोड़ का है जून के क्वार्टर का। शेयर होल्डिंग पैटर्न में यहाँ पर देखेंगे तो 62% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया होल्डिंग है और दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो 16% यहाँ पर रिटेलर है, डीआई 9% है, एफआईआई 7% है, म्यूचुअल फंड 3% है। अभी दोस्तों बात करेंगे आईआरसीटीसी की, तो दोस्तों आईआरसीटीसी के अंदर जो स्ट्रॉन्ग टेक्निकल लेवल्स मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, अगर दोस्तों आठ सौ अड़सठ से वापस दोस्तों स्टॉक बाउंस बैक करता है तो दोस्तों नौ सौ के ऊपर अगर निकलता है तो 930 के ऊपर फर्स्ट टारगेट लेके चल सकते हो आप लोग। बाकी दोस्तों यहाँ पर 850 के नीचे जाता है स्टॉक तो दोस्तों गिरावट और भी देखने को मिल सकती है, क्योंकि दोस्तों इसराइल जब भी दोस्तों अपने ऊपर कोई भी हमला होता है तो उसका जवाब ताबड़तोड़ देता है। तो दोस्तों यहाँ पर नेगेटिव स्टॉक यहाँ पर देखने को मिला दो दिन से, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना थोड़ा बहुत रिस्की है, बट फिर भी यहाँ पर मैंने कुछ टेक्निकल सपोर्ट दो रहे हैं। जो सपोर्ट जोन है 850 का, 868 का, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आप ऐसे लगा के चल सकते हो। बाकी दोस्तों यहाँ पर जो टारगेट्स रहेंगे दोस्तों, तो रजिस्टेंस हमारा रहेगा 955 का और दोस्तों नौ सौ सतासी के आसपास का, तो ये आपको नोट करना है। बाकी दोस्तों आपको इन्वेस्टमेंट करना हो तो दोस्तों अभी मार्केट रिस्क मोड में चल रहा है, तो अपने एक्सपर्ट अपने ब्रोकर से राय लेके ही निवेश करें। और दोस्तों शेयर मार्केट की लेटेस्ट एंड इंपॉर्टेंट जानकारी के लिए और टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू बढ़िया अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट अपडेट्स ही लगातार मिलती रहेगी और आपका अच्छा खासा मुनाफा होगा और आपको अच्छी खासी जानकारी देखने को मिलेगी। हमारे साथ बने रहिए, सीखते रहिए। जय हिंद।